अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to Punjab Technical And Science Academy. उम्मीद करता हूँ कि स्टूडेंट्स आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे civil engineering drawing and AutoCAD civil 243 chapter first foundation. MCQs discuss करेंगे हम इस फर्स्ट चैप्टर के। सबसे पहला MCQs क्वेश्चन है हमारे पास, गहरी बुनियाद की चौड़ाई के लिहाज से इसकी कम अज़ कम गहराई होती है। स्टूडेंट ब्रेथ जो होती है वो टू टाइम्स होती है, ठीक है, डेप्थ की निस्बत ब्रेथ जो होती है वो टू टाइम्स होती है, यानी to be. Question two, nine inch यानी नौ इंच मोटी दीवार की बुनियाद की अंदाजन चौड़ाई रखी जाती है, अप्रोक्सीमेटली थर्टी इंच, तीस इंच तक रखी जाती है, ठीक है। क्वेश्चन थ्री, थर्टी सेंटीमीटर मोटी दीवार की बुनियाद की अंदाजन चौड़ाई रखी जाती है, नाइन्टी सेंटीमीटर रखी जाती है, ठीक है। Question number four, raft foundation a type of, यानी राफ्ट बुनियाद किस्म है, ये एक शैलो Foundation है, एक कम गहरी बुनियाद होती है राफ्ट, ठीक है, तो ये है शैलो Foundation. उसके बाद आता है क्वेश्चन फाइव, अकहरी मंजिल की इमारत के लिए मौजू बुनियाद है, यानी सिंगल स्टोरी बिल्डिंग इमारत के लिए जो हम बनाते हैं वो होती है हमारी स्प्रेड Foundation, फैले पाँव वाली बुनियादें आमतौर पर बनाई जाती हैं। Question number six, frame structure वाली चार मंजिला इमारत के लिए मौजू बुनियाद, यानी फोर स्टोरी बिल्डिंग, वो भी फ्रेम स्ट्रक्चर हो तो उसके लिए राफ्ट Foundation बनाए जाते हैं, जिसमें बीम, कॉलम, स्लैब यकजा कर दिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, करीब करीब कॉलमों के सिलसिला के लिए मौजू बुनियाद, जिसमें कॉलम जो होते हैं बुनियाद, मतलब किसी भी बुनियाद में कॉलम करीब करीब हो तो उस किस्म में हम स्टेरअप करते हैं कि सारे कॉलम के लिए खुदाई जो होती है वो यकसा कर देते हैं, यानी सारी खुदाई करते हैं उस जगह पे, तो उसको बोलते हैं स्टेरअप Foundation, ठीक है। Question number eight, high rising इमारत के लिए मौजू बुनियाद है। वो जो हाई राइज होती है ना, जो ज़्यादा मंजिला वाली होती है, जिसकी मतलब हाइट ज़्यादा रखी जाती है, उसके लिए हम राफ्ट Foundation बनाते हैं, ठीक है। स्टूडेंट के बाद आती है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, ये एक गहरी बुनियाद नहीं है। आप चेक कर लेते हैं, पाइल Foundation तो गहरी बुनियाद है, वेल Foundation भी गहरी है, केसन भी गहरी है। ग्रिलिश Foundation जो होती है ये आपकी शैलो Foundation है, not a deep foundation, ठीक है। जो ग्रिलिश Foundation होती है ये कम गहरी बुनियाद में शामिल है। क्वेश्चन नंबर टेन, मुतअद्दिद मंजिला इमारत ये बहते हुए पानी में तामीर की जाने वाली इमारत के लिए मौजू बुनियाद है। अब ये वो बुनियाद होगी जो बहते हुए पानी के अंदर बनाई जाती है, ऐसी बुनियाद पाइल Foundation कहलाती है, ठीक है, जो ज़ेरे अंडर वाटर जिसको बोलेंगे हम, ठीक है ना, या बहते हुए पानी के अंदर जो आप बना रहे हैं तो उसको बोलेंगे pile foundation. Okay, question number eleven, ऐसी पाइल जो अपने निचले किनारे पर वजन मुंतकिल करती है, अब इस तरह की बुनियाद को हम बेरिंग पाइल बोलते हैं, ठीक है। जो इमारत यानी कि वज़न ऐसी पाइल होती है जो इमारत के वज़न को निचले किनारे तक ले जाती है, ठीक है, जिसमें वज़न सबसे निचले किनारे पर होता है उसको बोलते हैं बेरिंग पाइल। ठीक हो गया क्वेश्चन ए। उसके बाद आता है यानी ऑप्शन ए उसका क्लियर सही आंसर था। क्वेश्चन ट्वेल्व देखते हैं, ऐसी पाइल जो अपनी सतह के जरिए वज़न मुंतकिल करे कहलाती है, ऐसी पाइल को फ्रिक्शन पाइल कहते हैं, जो अपनी सतह के जरिए से वज़न मुंतकिल करती है, ठीक है, friction pile. Question number thirteen, ऐसी पाइल जो अपने निचले किनारे और सतह के जरिए वजन मुंतकिल करे, ये मतलब दोनों खासियत आएगी। अगर अपने निचले किनारे में करेगी तो बेरिंग पाइल और सतह के जरिए वजन मुंतकिल करेगी तो फ्रिक्शन पाइल। तो इसका मतलब है bearing cum friction, friction pile, ठीक है। ये फ्रिक्शन पाइल दोनों चीज़ें इसमें दोनों खसूसियत पाई जाएंगी। क्वेश्चन फोर्टीन, तिरछी पाइल कहलाती है जिसको बैटर पाइल बोलते हैं, ठीक है, तिरछी पाइल को बोलते हैं बैटर पाइल, ऑप्शन डी। उसके बाद क्वेश्चन फिफ्टीन, नरम मट्टी को घेरने के लिए इस्तेमाल होने वाली पाइल जो होती है उसको शीट पाइल बोलते हैं, ठीक है, शीट पाइल। उसके बाद आता है क्वेश्चन सिक्सटीन, गहरी पुली के लिए मौजू बुनियाद है। अगर आप कोई गहरी पुली बना रहे हैं उसके लिए जो मौजू बुनियाद होगी वो आपकी वेल Foundation होगी, ठीक है, कुएं वाली बुनियाद बनाई जाएगी अगर आप गहरी पुली बना रहे हैं। और अगर आप गहरे पुल में, गहरे सॉरी पानी में पुल बनाने के लिए मौजू बुनियाद कहेंगे तो उसके लिए हम कैसन Foundation बनाएंगे। अगर आप पानी, गहरा पानी है, मतलब पानी की गहराई बहुत ज़्यादा है, उसके ऊपर आपने पुल बनाना है तो उसके लिए जो बुनियाद बनाई जाएगी वो होगी संदूक नुमा, वो आपकी होगी केसन Foundation, ठीक है। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर एटीन, ऐसी केसन बुनियाद जिसकी तमीर में हवा का दबाव इस्तेमाल किया जाता है उसको न्यूमेटिक केसन बोलते हैं, ठीक है, न्यूमेटिक केसन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, किसी नदी या दरिया के पानी का रुख तब्दील करने के लिए बनाई जाने वाली दीवार कहलाती है, इसको हम बोलते हैं कोफर डैम, ठीक है। वो कोफर डैम होता है जिसके ज़रिए से हम पानी का रुख जो है वो तब्दील करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि स्टूडेंट आपको एडवांस जो है आपकी civil engineering drawing and AutoCAD जो सेकेंड ईयर की बुक है जिसका कोड है टू फोर थ्री, ठीक है, इसके फर्स्ट चैप्टर के हमने अभी MCQs डिस्कस किए हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि स्टूडेंट आपको जो है ये ऑप्शन समझ आ गए होंगे। और अगर अभी तक आपने मेरा channel subscribe नहीं किया तो channel को subscribe कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आपको नई वीडियोस, नई अपडेट्स जो हैं वो बर वक्त और बआसानी मिलती रहें। तो स्टूडेंट आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।